Crypto currencies में हमें कई सारे altcoin में अच्छा खासा पंप देखने को मिल रहा है, बट इनके साथ प्रॉब्लम ये है कि रेयर ही हमने ऐसा कोई coin बाय किया होता है जिसमें हमें 100 से 200% का जंप देखने को मिले, और लो कैप crypto coin के प्राइस में इतना जंप आना बिल्कुल नॉर्मल है। बट सबसे मुश्किल यही जानना होता है कि कौन सी crypto में पंप आएगा, क्योंकि अगर हम पंपिंग के स्टार्टिंग में एंट्री नहीं कर पाए तो बीच में एंट्री तो बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि crypto कॉइन्स बहुत ही वॉलेटाइल होती है। जितनी जल्दी इसमें बाइंग देखने को मिलती है उतनी ही जल्दी सेलिंग भी स्टार्ट हो जाती है। इसलिए आपको किसी भी पंप को चेज नहीं करना है, वरना आपकी इन्वेस्टमेंट स्टक हो सकती है ऊपर के प्राइस पर, या फिर आपको हैवी लॉसेस भी उठाना पड़ सकता है। इसलिए आज की वीडियो में मैं आपको बेस्ट 5 tips बताने वाला हूँ जिनका यूज़ करके आप अर्ली एंट्री कर सकते हो किसी भी crypto में पंप आने से पहले। Welcome to our channel crypto minders. अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। फर्स्ट टिप है दोस्तों, 8 से 10 ऐसे कॉइन्स को सिलेक्ट करना जिसमें आपको potential दिखे। इसके लिए आपको सभी कॉइन्स को चेक करना होगा वन बाय वन, और फर्स्ट चेक करना होगा कि coin की प्राइस हिस्ट्री क्या है। प्राइस में आपको देखना होगा कि कोई भी ऐसा हाई जंप और ट्रेडिंग वॉल्यूम ना हो जो आपको अजीब लगे। इसे आप चार्ट पर देख सकते हो ईजिली। इसके अलावा अगर ये coin न्यू है तो ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि इनके पास कोई क्लियर रेजिस्टेंस लेवल नहीं होगा, जिस वजह से इनके प्राइस में अच्छा बुल रन देखने को मिल सकता है विदाउट एनी रेजिस्टेंस। और न्यू होने का मतलब है जो रिसेंटली ही लिस्ट हुए हैं लास्ट बुल मार्केट के बाद में। इसके बाद आपको देखना होगा कहाँ कहाँ वो coin लिस्ट है, क्योंकि जितने ज़्यादा एक्सचेंजेस पर coin लिस्ट होगा उतना ज़्यादा इन्वेस्टर उसमें बाइंग कर पाएंगे। इसके बाद आपको उसकी कम्युनिटी स्ट्रेंथ को चेक करना होगा, लाइक सोशल मीडिया नंबर्स, उनकी पोस्ट पर कम्युनिटी का क्या एंगेजमेंट है, जैसे कि लाइक और कमेंट्स, और उसे उसी के कंपटीटर के साथ कंपेयर करना होगा, जिससे आपको पता चल जाएगा कि उस coin की कम्युनिटी कितनी स्ट्रॉन्ग है दूसरे coin के कंपैरिजन में। लास्ट में आपको देखना होगा कॉइन्स की टोकनोमिक्स, जिसमें आपको चेक करना होगा कि सर्कुलेटिंग सप्लाई कितनी है किसी भी coin की, क्योंकि demand and supply important role play करते हैं किसी भी एसेट के प्राइस को अप एंड डाउन करने में। ये सभी इंडिकेटर आपको बताएंगे कि कौन से coin में potential पंप आ सकता है। सेकंड टिप है दोस्तों, आइडेंटिफाई अपकमिंग अपडेट्स। किसी भी crypto के लिए इवेंट और अनाउंसमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है उसके डेवलपमेंट और पंपिंग के लिए, और ये सब अपडेट आपको coin market cap event section में इजीली मिल जाएंगे। तीन तरह की न्यूज़ किसी भी coin के लिए हो सकती है, like predictable news, unpredictable news and last delay और सेटबैक अपडेट्स। इन्हीं अपडेट्स के बेस पर आप अपनी पोजीशन बना सकते हो किसी भी coin में।
लाइक अभी ethereum मर्ज की न्यूज़ बहुत ज़्यादा चल रही है मार्केट में, जिस वजह से ethereum, E T C, E N S and matic सभी में हमें अच्छा पंप देखने को मिला है, जिसको लेकर हमने वीडियो भी बनाई थी, जिसे आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हो। थर्ड टिप है दोस्तों, find out how long will the pump last, buy the rumour and sell the news. ये कोटेशन तो आप सभी ने सुनी ही होगी। मोस्ट ऑफ पीपल इस स्ट्रेटेजी का यूज़ भी करते हैं, बट किसी भी coin की मार्केट कैप बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है ये फाइंड आउट करने में कि किसी भी coin में कितने टाइम तक पंपिंग कंटिन्यू बनी रहेगी। और मार्केट कैप को हमने तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर रखा है, large cap, medium cap and small cap. जितने भी हाई और लार्ज मार्केट कैप coin हैं उनमें हमें यूजली जो बिग इन्वेस्टर्स होते हैं, इंडिविजुअल्स और इंस्टीट्यूशनल, इन्हीं का पैसा लगा होता है। इस वजह से लार्ज कैप coin में जब भी कोई बिग मूव आता है वो बहुत ही कैलकुलेटेड इन्वेस्टमेंट डिसीजन होता है on the basis of research. और जब भी लार्ज कैप में पंपिंग स्टार्ट होती है तो वो दो तीन दिन से लेकर वीक तक भी हो सकती है। But in small cap and medium cap में रिटेल इन्वेस्टर्स का मनी ज़्यादा इन्वेस्ट होता है, जो मोस्टली इमोशन बेस्ड ड्रिवन होता है। इसका टाइम पीरियड भी शॉर्ट टाइम के लिए होता है, लाइक एक और दो दिन तक। इनमें पंप और ज़्यादा इंटेंस हो सकता है अगर बुलिश न्यूज़ आती है तो। Because of FOMO, FOMO means दोस्तों fear of missing out. Small investor बिना कुछ सोचे समझे बाइंग स्टार्ट कर देते हैं, जिसके पीछे सिंपल सी साइकोलॉजी होती है कि लो प्राइस coin को देखकर हमें लगता है इसमें इन्वेस्ट करके हम फास्ट मनी बना सकते हैं, जिस वजह से हमें लो कैप coin में इंटेंस पंप देखने को मिलता है। फोर्थ टिप है दोस्तों, कितना हाई तक जा सकता है किसी coin का प्राइस। crypto और स्टॉक मार्केट दोनों में दोस्तों जिनका मार्केट कैप कम होता है उसके ग्रो करने के पोटेंशियल बहुत ज़्यादा होते हैं, because जो लो मार्केट कैप coin होते हैं उनको पंप करने के लिए ज़्यादा मनी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, जिस वजह से इनके प्राइस को मैनिपुलेट भी किया जाता है। किसी coin के प्राइस कितना राइज कर सकता है इसके लिए आपको दो इंडिकेटर को ध्यान में रखना होगा। फर्स्ट है दोस्तों psychological price barrier. Like human behaviour के अकॉर्डिंग हम ऑलवेज राउंड फिगर नंबर ही मोस्ट ऑफ टाइम चूज करते हैं, लाइक एक डॉलर, दस डॉलर, पचास रुपये, सौ रुपये। जब भी किसी coin का प्राइस इन फिगर के अराउंड होता है तो उसमें हमें ऑटोमेटिकली सेलिंग देखने को मिलती है, क्योंकि बहुत से लोगों ने इन राउंड नंबर्स को अपना टारगेट सेट किया होता है प्रॉफिट बुकिंग के लिए। सेकंड है दोस्तों टेक्निकल एनालिसिस, जिसमें हमें चेक करना होता है previous support and resistance zones कौन से रहे हैं किसी भी coin के। इसके साथ ही combination of moving average and RSI हमें बेटर ओवरव्यू प्रोवाइड करते हैं किसी भी coin के टेक्निकल एनालिसिस की।
एक बार जब आपको पता चल जाएगा कितने टाइम और कितना प्राइस किसी भी coin में आ सकता है पंपिंग के टाइम पर, उसके अकॉर्डिंग आप प्लान कर सकते हो कितना मनी आपको इन्वेस्ट करना है और कब आपको प्रॉफिट लेना है अपने ट्रेड से। बट एक बात का आपको ऑलवेज ध्यान रखना है दोस्तों, आपको चाहे जितना भी आइडिया हो जाए coin में कितना पंप आ सकता है, तब भी ये हो सकता है कि जैसा आपने सोचा है सब वैसा ना हो। इसलिए नेक्स्ट एंड लास्ट tips बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, जो है analyse any long term potential for your coin. एक बार आपने डिसाइड कर लिया कि कितनी मनी आपको इन्वेस्ट करनी है, उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है दोस्तों, प्रॉफिट कैसे लेना है इसकी प्लानिंग करना लॉन्ग टर्म फ्यूचर को कंसीडर करते हुए। इसके लिए ये जानना सबसे ज़रूरी है कि आपका coin वैल्यूएबल है या नहीं। जो पॉइंट्स मैं आपको बताने वाला हूँ उसका यूज़ करके आप ये पता कर सकते हो इजीली। फर्स्ट है यूटिलिटी। यूटिलिटी मीन्स दोस्तों प्रैक्टिकल यूज़ होना किसी भी coin का। मैं आपसे पूछूंगी सबसे ज़्यादा डंपिंग कौन से coin में आती है, तो सभी का आंसर होगा मीम कॉइन्स में, जिसके पीछे का सिंपल सा रीज़न होता है नो और वेरी लेस प्रैक्टिकल यूज, जिसकी वजह से आफ्टर फोमो डिमांड खत्म हो जाती है कॉइन्स में। इसलिए आपको देखना होगा कि कैसा है आपके सिलेक्टेड coin का प्रैक्टिकल यूज कैसा है, जिससे उसकी डिमांड ऑलवेज मार्केट में बनी रहे। जिसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है ethereum. ethereum का यूज़ दोस्तों crypto में हर जगह होता है, एवरी प्रोजेक्ट से लेकर एवरी ट्रांजैक्शन तक में, जिस वजह से यूजर्स में इसकी डिमांड ऑलवेज बनी रहती है। नेक्स्ट पॉइंट है लिस्टेड ऑन एक्सचेंजेस। आपका coin reputable exchanges like Binance पर लिस्टेड है या नहीं, but not listed on a US exchanges like Kraken और जेमिनी। एक बार आपका coin इन एक्सचेंजेस पर लिस्टेड होता है तो और ज़्यादा मनी इनफ्लो आपके coin में देखने को मिलेगा, जिससे उसका प्राइस और ज़्यादा राइज होगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा मनी crypto स्पेस में यूएस से ही आती है। इसके बाद आता है दोस्तों पार्टनरशिप। आपको ये भी देखना होगा कि आपके कॉइन्स की दूसरे crypto प्रोजेक्ट के साथ पार्टनरशिप है या नहीं, क्योंकि crypto के फ्यूचर ही इंटरऑपरेबिलिटी है और कोई भी सिंगल coin अकेला वर्क नहीं कर पाएगा इन फ्यूचर। कहीं ना कहीं उसको दूसरे प्रोजेक्ट के साथ लिंक की जरूरत तो पड़ेगी ही। यही आपको अपने coin में भी फाइंड आउट करना है। नेक्स्ट है दोस्तों स्मार्ट मनी फंडिंग। जिस भी crypto प्रोजेक्ट में वेंचर कैपिटलिस्ट इन्वॉल्व होते हैं उनका फ्यूचर ब्राइट होता है और फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग होते हैं, क्योंकि कोई भी वेंचर्स बहुत टाइम लेता है अपनी रिसर्च के लिए, उसके बाद ही वो किसी coin को सपोर्ट करते हैं, जो ये इंडिकेट करता है कि उस प्रोजेक्ट में ग्रोथ पोटेंशियल है, जिसकी वजह से जो दूसरे इन्वेस्टर्स होते हैं वो भी कन्विंस होते हैं और अपना मनी coin में इन्वेस्ट करते हैं, जिससे कॉइन्स में अच्छा खासा पंप देखने को मिलता है लॉन्ग टर्म में। ये सभी बातें आपको ध्यान में रखनी होगी किसी भी coin को सिलेक्ट करते हुए। आपका सिलेक्टेड coin कहाँ स्टैंड करता है, उसके पास कितना स्कोप है ग्रोथ का। ये 5 tips आपको हेल्प करेगी इन्वेस्टमेंट प्लानिंग के लिए, और अगर आप सीरियसली इन स्टेप्स को फॉलो करते हो तो जब टाइम आएगा आपको अपने इन्वेस्टमेंट पर बहुत अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो। आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए एंड लास्ट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू, जय हिंद।